Hello friends, welcome to my YouTube channel J to Z kitchen. आज हम बनाने वाले हैं साउथ इंडियन बहुत ही फेमस और डिलीशियस recipe banana halwa barfi. तो देख सकते हैं कितना परफेक्ट बना है और कितना डिलीशियस दिख रहा है, बिल्कुल चॉकलेट की तरह। तो फ्रेंड्स, अगर आपके बच्चे या फिर आप बनाना खाना पसंद नहीं करते हैं तो आप Barfi बनाकर इस तरह से खा सकते हैं। साथ ही आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना ना जाएं, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो आइए फ्रेंड्स, देख लेते हैं इसे कैसे बनाना है।
Banana halwa barfi बनाने के लिए मैंने लिया है दस केले। ये देख सकते हैं थोड़ा ज़्यादा पके हुए केले हैं। मोस्टली क्या होता है कि हम ज़्यादा पके हुए केले फेंक देते हैं, कोई नहीं खा पाता है। तो ये रेसिपी देखने के बाद आप डेफिनेटली Banana Halwa barfi आप बनाने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने दस केले लिए हैं। इसके बाद मैंने काजू लिया है जिसे मैंने इस तरह से छोटे-छोटे काट लिए हैं। बारह से पंद्रह हमने kishmish लिया है और सौ ग्राम के करीब करीब चीनी लिया है। डेफिनेटली halwa बनाना है तो घी तो चाहिए ही, तो मैंने घी लिया है। तो घी हम आपको दिखा देंगे कितना यूज़ करना है।
सबसे पहले हम केले को छील लेंगे, इस तरह से छील लेना है और इसे इस तरह से छोटे-छोटे पीसेस कर लेंगे और इसे हम इसी तरह से हम सारे केले को छील लेंगे और इसे मिक्सी जार में ग्राइंड कर लेंगे, वो बिना पानी का।
बिल्कुल स्मूथ सा पेस्ट बना लेना है। तो आइए देख लेते हैं इसको कैसे बनाना है। देखिए फ्रेंड्स, ये कितना स्मूथ सा पेस्ट बन के तैयार है। तो हमने लिया है एक खुली सी कढ़ाई, इसे हमने गरम कर लिया है। इसमें इसमें ऐड कर देंगे हम सौ ग्राम के करीब करीब घी। इसे अभी हल्का सा हम गरम कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे काजू। इसे हम घी में अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। फ्रेंड्स, आप चाहें तो इसे कच्चा भी डाल सकते हैं, बट हलवे में जो है रोस्टेड काजू का टेस्ट बहुत ही डिफरेंट आता है। जैसे ही इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा हम इसे निकाल लेंगे। हमने ज़्यादा इसे गोल्डन नहीं करना है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हो गया है। अब इसे हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में। इसी घी में अब हमने kishmish को भी हल्का सा फ्राई कर लेना है। ये जैसे ही फूल जाएगा हम इसे निकाल लेंगे। kishmish को फ्राई करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, ये महज चार से पाँच सेकेंड में ही रेडी हो जाता है। अब इसी घी में हम ऐड कर देंगे जो बनाना का प्यूरी रेडी किया था उसे। फ्रेंड्स, फ्लेम मीडियम रखें और आराम से इसे डालें क्योंकि ये बहुत ही चटकता है। और इसे अच्छे से चलाते हुए इस तरह से मीडियम फ्लेम पे इसे भून लेंगे बहुत ही अच्छे तरीके से। पहले ये बनाना प्यूरी जो है घी को अच्छे से अपने अंदर अब्जॉर्ब कर लेगा, उसके बाद ये घी रिलीज़ करना स्टार्ट कर देगा जब ये अच्छे से भुन जाएगा। तो इसे हमने बहुत ही अच्छे तरीके से भून लेना है। ये एक बार आप बनाएंगे तो बार-बार बनाएंगे। एक बार आप बना के देखिए फ्रेंड्स, ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी बन के तैयार होती है, बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाली। ये बच्चों को भी बहुत पसंद आने वाला है।
अगर ब-, बच्चे बनाना खाना पसंद नहीं करते हैं तो आप इस तरह से टॉफ़ी की तरह आप दे सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है। फ्रेंड्स, इसे भूनने में थोड़ा टाइम लगेगा और जाहिर सी बात है जब हमें अच्छी और टेस्टी चीज़ खानी है तो टाइम तो लगेगा ही। इस तरह से हाथ नहीं रोकना है, बिल्कुल चलाते हुए हमने बहुत ही अच्छे से इसे भून लेना है। ये लगभग 70 से 80% भुन गया है। अब हम इसमें चीनी ऐड कर देंगे। फ्रेंड्स, चीनी आप इसमें ज़्यादा ऐड ना करें क्योंकि जो केला है वो बहुत ही मीठा होता है। फ्रेंड्स, इसे भुनने के बाद इसका कलर जो है डार्क हो जाता है, तो इसमें प्यारा सा कलर लाने के लिए हम इसमें थोड़ा सा फूड कलर ऐड कर देंगे। तो मैं इसमें ऑरेंज फूड कलर ऐड कर रही हूँ, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। इसे जो है इसमें एक प्यारा सा कलर आ जाता है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, इसमें कितना प्यारा सा कलर आ गया। फ्रेंड्स, ये जब भुन जाएगा तो इसे आप जब इस तरह से करेंगे तो ये इजीली कढ़ाई से बाहर आ जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही आराम से उठ जाएगा और दूसरा इसमें से बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगेगी। समझ जाइएगा कि आपका जो हलवा है वो परफेक्टली भुन गया है। ये देखिए फ्रेंड्स, कितना स्मूथ सा ये बनके तैयार है। ये देख सकते हैं, इसमें से घी भी सारा बाहर आ गया है और ये इजीली, बहुत ही इजीली इस तरह से उठ जा रहा है। ये देखिए, तो बस इसी तरह से जब होने लगे तो हम इसमें ऐड कर देंगे ड्राई फ्रूट्स जो हमने रोस्ट करके रखे हुए थे, काजू और kishmish. आप जो भी ड्राई फ्रूट्स डालना चाहें डाल सकते हैं। अब इसे हम इसमें अच्छे से कर देंगे मिक्स। दूसरी तरफ हमने एक बाउल लिया है, बाउल में हमने अच्छे से घी लगा दिया है। फ्रेंड्स, आप इसकी जगह केक ट्रे भी ले सकते हैं या फिर कोई सा भी प्लेट ले सकते हैं। मेरे पास केक ट्रे नहीं है तो मैंने नहीं लिया है। अब मैं इसमें प्यूरी को ऐड कर दूंगी। अब इसे हमने अच्छे से ट्रांसफ़र कर लिया। अब इसे हम इस तरह से करते हुए बहुत ही अच्छे से सेट कर लेंगे। अब इसे हम छोड़ देंगे थोड़ी देर ठंडा होने के लिए। जब ये ठंडा हो जाएगा उसके बाद हम आपको इसे दिखाते हैं। फ्रेंड्स, आप इसे थोड़ा देर बाहर ऐसे नॉर्मल टेम्परेचर पे ठंडा करने के बाद फ्रिज में भी रख सकते हैं या फिर आप इसे रूम टेम्परेचर पे आधे घंटे के लिए छोड़ दें। ये ऐसे भी बहुत ही अच्छे से ठंडा हो जाएगा। ये अच्छे से ठंडा हो गया है। इसे हम नाइफ़ की हेल्प से इसे इस तरह से हल्का हल्का चारों तरफ से हम इसे निकाल लेंगे। इसके बाद जो है हम इसे एक दूसरे प्लेट में इसे टर्न करते हुए इस तरह से निकाल लेंगे। इसके बाद हम चाकू में थोड़ा सा घी लगा देंगे दोनों साइड से और इसे हम बहुत ही अच्छे से Barfi का शेप दे देंगे। इस तरह से हमने कट कर लेना है। इसके बाद मैं आपको इसे निकाल के दिखा।
ये देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल स्पंची और बिल्कुल एकदम चॉकलेट की तरह मुंह में घुल जाने वाली Barfi बनके तैयार है। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं ये Banana Halwa की barfi बनके बिल्कुल तैयार है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। मिलते हैं फिर एक और नई और डिलीशियस सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। बाय।